हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube channel government job maker पर और मैं हूं राहुल कुमार तिवारी। दोस्तों, आपकी आज की आपकी आज की गंवाई हुई नींद आपको कल अच्छे से सोने का मौका देगी। कहने का मतलब यह है कि यदि आप अच्छी तरह से पढ़ाई करेंगे तो आपका सफलता निश्चित है और आप हमेशा आगे की ओर बढ़ते रहेंगे। तो आते हैं हम अपने चैप्टर पर और मेरा आज का चैप्टर क्या है कि एसआई और CI में तीन वर्ष का निकालने का ट्रिक देखिए क्या है। तीन वर्ष के लिए सबसे पहले CI यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज बराबर क्या होगा, एसआई, एसआई यानी कि साधारण ब्याज प्लस आर गुने आर गुने T plus R Q. R क्या है, आपका रेट है। ध्यान रहे ये प्रतिशत में रहता है और जब भी काम करेंगे तो इधर से काम करेंगे और क्या होगा कि दोनों को यानी इसको और इसको दो दो अंक में लिखना है। आते हैं दोस्तों, यहाँ पे मेरा सवाल में दिया है रेट बराबर पांच परसेंट और टी यानी कि टाइम बराबर तीन वर्ष दिया है, ठीक है। तो सबसे पहले करेंगे पांच का क्यूब कितना आ जाएगा 125। 125 का हमको रखना है सिर्फ 25, क्योंकि सिर्फ दो दो अंक रखना है। उसके बाद एक हो जाएगा मेरा हासिल में। अब आएगा आर गुने आर गुने टी यानी कि पाँच पाँच पच्चीस और पच्चीस के बाद में तीन से गुना करेंगे तो पचहत्तर और एक हासिल कितना हो जाएगा छिहत्तर रख देंगे। उसके बाद क्या हो जाएगा दशमलव। फिर है एस I, S I होता है आर इंटू टी परसेंट यानी कि पाँच तिहाई पंद्रह, ये हो जाएगा आपका CI परसेंटेज में हो जाएगा आंसर। अब सवाल है कि दस हजार एक हजार रुपया पर दस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष का ब्याज कितना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे निकालेंगे CI यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज परसेंटेज में कितना होगा, ठीक है। तो आर का क्यू यानी कि दस का क्यू करेंगे तो मिलेगा मेरा एक हजार। एक हजार में क्या रखना है, सिर्फ दो जीरो, दो जीरो रख दिए, ये दस आ गया आपका हासिल में। उसके बाद है आर गुने आर गुने टी यानी कि दस में दस से गुना किए तो सौ, सौ में तीन से गुना किए तो तीन सौ और फिर ये हासिल कितना हो जाएगा तीन सौ दस। तीन सौ दस का सिर्फ रखेंगे दस, हासिल में आ जाएगा आपका तीन और ये क्या है दशमलव है तो दशमलव दे देंगे। फिर क्या हो जाएगा कि दस, दस तीन तीस, तीस में ये तीन जोड़ देंगे तो आपका हो जाएगा तैतीस, ये प्रतिशत में। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं तैतीस पॉइंट एक परसेंट लिख सकते हैं। हमको क्या निकालना है, ब्याज निकालना है। तो क्या करेंगे, जो मूलधन दिया है एक हजार, ठीक है, जो मूलधन दिया है एक हजार उसका हम निकाल देंगे तैतीस पॉइंट एक परसेंट, ठीक है। तो ये देखिए परसेंट से क्या होगा कि मेरा डबल जीरो कट जाएगा। फिर क्या हो जाएगा, ये जो दशमलव है ये जब यहां से हटेगा तो नीचे आ जाएगा दस और दस ले दस खत्म, तो आपका आ जाएगा ब्याज तीन सौ इकतीस रुपया आंसर। ये मिलेगा आपका ब्याज एक हजार रुपया पर, ठीक है, जो कि मिश्रधन जिसको बोल सकते हैं कि ये एक हजार रुपया पर इतना मिल जाएगा आपका ब्याज। अब आते हैं, ये सवाल है कि दस हजार रुपया पर दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष का मिश्रधन क्या होगा। दोस्तों आपको पता है कि दस परसेंट का मतलब हुआ कि जब भी हम CI के केस में अगर हम इसका होल वैल्यू निकालते हैं तो मिश्रधन जब होता है कि मूलधन से आगे की ओर जाते हैं, क्या होता है, मूलधन से आगे जाते हैं, यानी कि होल वैल्यू में जोड़ते हैं। तो दस परसेंट का मतलब क्या हुआ कि दस बटा सौ और होल वैल्यू में क्या करेंगे, जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, ऊपर एक है तो ग्यारह बटा दस। कहने का मतलब है कि जब हम मूलधन से मिश्रधन की तरफ जाते हैं तो आगे की ओर बढ़ते हैं, ठीक है, और जब हम मिश्रधन से जब मूलधन की ओर जाएंगे तो उल्टा गुना यानी कि उलट के गुना करेंगे। कहने का मतलब है कि जब हम मूलधन से मिश्रधन में जाएंगे तो ये आपका हो जाएगा, ये इसमें जोड़ देंगे यानी कि ग्यारह बटा दस। लेकिन जब मिश्रधन से मूलधन निकालना होगा तो जस्ट उल्टा गुना यानी कि दस बटा ग्यारह हो जाएगा। इसको आप नोट कर लीजिएगा। तो आपके पास अब सवाल है मेरा कि दस हजार रुपया, तो दस हजार रुपया का क्या हो जाएगा, ग्यारह बटा दस, कै वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए, तो तीन बार गुना कर देंगे, ग्यारह बटा दस गुना ग्यारह बटा दस, ठीक है। अब देखिए एक दो तीन जीरो से ये एक दो तीन जीरो खत्म, ग्यारह का क्यूब होता है तेरह सौ इकतीस और फिर एक जीरो यानी कि तेरह सौ इकतीस पर एक जीरो, ये आपका आ गया कुल मिश्रधन। कितना पर, दस हजार रुपया पर ये आपका आ गया मिश्रधन, ठीक है। यदि अगर हम यहां से CI निकाले तो, यदि हम यहां से CI निकाले तो क्या करेंगे, मिश्रधन में से घटा देंगे किसको, मूलधन को। कहने का मतलब कि मेरा तेरह इतना में से घटा देंगे तो क्या क्या आ जाएगा, देखिए कितना आ जाएगा, तीन हजार तीन सौ दस रुपया आपका आ जाएगा यदि CI निकालेंगे तो। तो दोस्तों उम्मीद करता है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।